हेलो, आप सभी का स्वागत है आपके अपने channel quick tricks by Sahil sir, a satisfactory solution of math. पढ़ने वाले सभी छात्र जो इस बार SSC CGL में अपने बेहतरीन मार्क्स लाना चाहते हैं गणित में, वो सभी मौजूद हैं और लगातार जो हम टास्क दे रहे हैं उसे फुलफिल कर रहे हैं। ये चल रहा है आपका 50 दिन के टारगेट कोर्स की मेहनत, जहां पर हम ssc vijay batch लेकर आए हैं आप लोगों के लिए। और आज जो हमारा टॉपिक चल रहा है वो है pipe and cistern. डेली 9 बजे आपके लिए सिलेक्शन की दहाड़ लगाई जा रही है। Time and work and wages के दो सेशन, pipe and cistern का एक सेशन, इसके 10-12 क्वेश्चन बाकी हैं। Then फिर pipe and cistern के क्वेश्चन करेंगे। अर्थमेटिक खत्म होने में केवल 3 दिन और हैं, मतलब 3 सेशन और हैं, उसके बाद में 4 सेशन और हैं, उसके बाद में आपका अर्थमेटिक खत्म हो जाएगा। उसके साथ साथ फिर एडवांस मैथ शुरू हो जाएगा रात को, और काफी कुछ मजा आने वाला है। जो बच्चे डेडिकेशन के साथ यहाँ कोर्स कर रहे हैं, जो ये फ्री कोर्स आपके लिए लेकर आया हूं, इसका उद्देश्य सिर्फ और सिर्फ आपका सिलेक्शन करवाना है। और आप ये सोचेंगे कि इतने लिमिटेड क्वेश्चंस में इतना बढ़िया रिवीजन करवाना शायद ही कोई आपको करवा पाए, लेकिन हर तरह के क्वेश्चंस हमने आपको यहां पर कराए हैं। आइएगा शुरुआत करेंगे, उससे पहले थोड़ा सा वेट फॉर रेस्पॉन्ड कर देते हैं प्रोग्राम को, थोड़ा सा वेट चाहिए, आगे प्रोग्राम सेट हो रहा है और बड़ा मजा आ रहा है। और ये आपकी पैनेशिया ऑफ अर्थमेटिक है और ये आपकी जीके की बुक है, ये आपका फाउंडेशन बैच है जो कि कैरियर will app पर आपको मिल रहा है। बढ़िया बैच है, सबको जुड़ना है, सबको ही जुड़ना है, ठीक है। और ये पैनेशिया ऑफ अर्थमेटिक आप लोगों के लिए लॉन्च करूंगा मैं, आ, मैं नेक्स्ट वीक आपके पास आ जाएगी ये बुक, है ना, एक वीक लगेगा बस। अब ये इलेवेंथ क्वेश्चन से थे, क्वेश्चन बड़ा प्यारा है और कॉन्सेप्ट बड़ा इससे भी प्यारा है, तो आप लोग बताइए क्या आंसर इसका आएगा। तो ऐसा क्वेश्चन क्या कहता है कि जब ए और बी मिलकर किसी कार्य को कुछ दिन में कर सकते हैं और ए अकेला उस कार्य को करने में 4 दिन अधिक लेता है और बी अकेला उस कार्य को दोनों के दिनों से 9 दिन ज्यादा लेता है। तो यहाँ वही वाली बात है कि ए और बी अगर किसी कार्य को एक्स दिन में कर रहे हैं तो ए जो है वो अकेला जो है ना उस एक्स दिन से आपके कितने दिन ले, चार, चार दिन ज्यादा लेगा और बी जो है वो एक्स से 9 दिन ज्यादा लेगा। तो एक्स की वैल्यू डायरेक्टली आ जाती है कितनी, ये जो ए और ये बी है ना वो अंडर रूट में आ जाएंगे, अंडर रूट ए बी।
तो यानी कि छत्तीस का छह, तो ए और बी दोनों मिलकर किसी कार्य को कितने दिन में कर देंगे? छह दिन में। कैसा लगा कॉन्सेप्ट? बड़ा प्यारा कॉन्सेप्ट है और उम्मीद करता हूं कि आप लोगों ने सभी ने सही आंसर दिया हो जिन्होंने होमवर्क किया है। ठीक है, अगला क्वेश्चन आपके सामने है, ये देखते हैं। समय शुरू करता हूं, आप लोग बनाइएगा। मैं देख भी रहा हूं कि कितने बच्चों ने सही आंसर दिया है इसका। इसका आंसर क्या निकल कर आया? 120/7 बोल रहे हैं, बिल्कुल ठीक है। प्रियंका का सबसे पहले आंसर मुझे दिख रहा है, उसके बाद सोनाली का दिख रहा है, इब्राहिम का दिख रहा है, शुभम का दिख रहा है और डी भी दे रहे हैं। हाँ, शशि, रत्नाकर, कृष्ण, प्रशांत, बहुत बढ़िया यार, होमवर्क किया है बहुत सारे बच्चों ने, बहुत बढ़िया। देखिए, ए और बी एक साथ कार्य करते हुए किसी कार्य को 10 घंटे में करते हैं, यानी कि ए और बी 10 घंटे में कर रहे हैं। ए ढाई घंटे में ही कार्य करे और बी 8.5 घंटे कार्य करे तो आधा कार्य होता है। तो अकेला बताओ, अकेला ए उस कार्य को कितने दिन में करेगा? कहानी जरा समझने की कोशिश करो कि ए और बी मिलकर उस कार्य को 10 घंटे में करते हैं। मेरे पास दो विकल्प हैं, तो आधा कार्य कितने में करेंगे? 5 घंटे में करेंगे, हाँ, और वही आधा कार्य ढाई घंटे ए और साढ़े आठ घंटे बी करे तो आधा कार्य ए हो जाएगा। तो क्या हम यहां से कह सकते हैं ढाई ऑफ ए बराबर साढ़े तीन ऑफ बी। ए और बी का जो रेशो आ रहा है वो आ रहा है सात बटे पांच। टोटल वर्क कितना हो जाएगा? पैंतीस, सॉरी सात और पांच बारह, बारह पंजे साठ दूनी एक सौ बीस, टोटल वर्क ये हो गया। और ए अकेला कितने में करेगा? एक सौ बीस बटे सात। कैसा लगा मेरा कॉन्सेप्ट? और मैंने यहाँ कुछ यूनिक किया है, आप में से कितने बच्चों को समझ में आ गया? मैंने पता क्या खेला, मैंने ये खेला कि ए और बी पूरे काम को दस घंटे में करते हैं, तो ये लोग आधा काम कर रहे हैं ना, तो ये आधा काम कितने में करेगा? पांच घंटे में करेगा। तो मैंने यहां से सॉल्व करके एफिशिएंसी निकाली, सात और पांच बारह पंजे साठ, लेकिन ये तो आधा काम है तो पूरा काम एक सौ बीस। कैसा लगा दोस्तों ये तरीका बताओ, मजा आया? आप लोगों ने डबल से किया होगा, हो सकता है, लेकिन बात तो वही पड़ती है, कैसे भी कर लो। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, आइए जवाब दीजिए क्या आंसर आप लोगों ने किया था इस क्वेश्चन का, जो कि होमवर्क में थर्टींथ नंबर क्वेश्चन है। और आ, आंसर देखता हूं क्या आ रहे हैं आपके।
नाइन बाई सेवन जिनका भी आंसर आ रहा है, तो मैं यहाँ देख रहा हूं बहुत सारे बच्चों का नाइन बाई सेवन आ रहा है, वो ओके है आंसर, बहुत अच्छा किया भाई। छह महिलाएं किसी कार्य को तीन दिन में करती हैं, नौ लड़कियां उसी कार्य को दो दिनों में करती हैं। महिलाएं और लड़कियों का जो रेशो आ रहा है एक अनुपात एक, यानी कि बराबर है एफिशिएंसी। तो टोटल वर्क कितना हो जाएगा, अठारह हो जाएगा। आठ महिलाएं और छह लड़कियां उस कार्य को कितने दिन में करेंगी, आठ और छह चौदह, यानी कि नौ बटे सात। तो नौ बटे सात में आपका दिनों में आपका काम हो जाएगा। जी बिल्कुल, ऐसे ही मीटर खींचते रहिए भैया, और क्या। अगला प्रश्न बनाया होगा, इसका आंसर क्या आया था आप लोगों ने जब होमवर्क में किया था ये? अच्छा, आ, अश्वनीश का आंसर आ रहा है, अश्वनीश का आंसर आ रहा है, बहुत बढ़िया। ग्यारह। चालीस आदमी एक काम को पंद्रह दिन में करते हैं, उनके काम को शुरू करने के तीन दिन बाद बीस और आदमी उनके साथ जुड़ जाते हैं। काम को शुरू करने के तीन दिन बाद, तो चालीस आदमियों के तीन दिन तक काम करने के बाद बीस आदमी और जुड़ गए, काम कितने दिन में होगा? तो चालीस आदमियों का बारह दिन का काम साठ आदमी कितने दिन में करेंगे? बारह पंजे साठ और पन अट्ठे चालीस, आठ दिन में। अभी काम कितने दिन में हुआ है पूरा काम? तो देखो सर तीन दिन ये लग गए और आठ दिन बाद में, तो कुल मिलाकर ग्यारह दिन में काम हुआ है। टोटल पूरा काम कितने दिन में हुआ है? ग्यारह दिन में हुआ है। सही आंसर निकाला आप लोगों ने, बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत बढ़िया कर रहे हो, बहुत बढ़िया, सच्ची बोल रहा हूँ, मजा आ रहा है आपके आंसर्स देखकर भी। अगला प्रश्न बनाएंगे, क्या किया आपने इसके साथ, क्या आंसर निकाला? बढ़िया क्वेश्चन है, लेंदी क्वेश्चन हो सकता है बट आसानी से करना है।
छह आदमी आठ महिलाएं किसी काम को दस दिन में, छब्बीस आदमी और अड़तालीस महिलाएं दो दिन में, ठीक है। तो भैया ऐसी बात है, दो से काट दिया मैंने इसको पांच बार, छह पंजे तीस, तीस में से छब्बीस गया तो चार एम, चालीस आठ डब्ल्यू। एम और डब्ल्यू का जो रेशो है वो दो अनुपात एक है। छः दूनी बारह और आठ बीस, दो सौ आपका टोटल वर्क आ गया। कौन कौन कर रहा है? पंद्रह पुरुष और बीस महिलाएं। पंद्रह दूनी तीस और बीस पचास, तो पचास का भाग दे दूंगा तो चार दिन में हो जाएगा। कैसा लग रहा है? ये पचास कैसे आया पता है? पंद्रह पुरुष और बीस महिलाएं, तो पंद्रह दूनी तीस और बीस पचास। मजा आ गया। सी ऑप्शन आपका राइट आंसर आ चुका है, ये लीजिए। अगला करेंगे, मस्त क्वेश्चन है, बहुत बढ़िया। इसका आंसर किसने निकाला भाई? बहुत बढ़िया। और मिला मीकू, तुम सच में वाकई में होमवर्क किया है सबने? बहुत बढ़िया यार, अच्छा कर रहे हो। और मतलब यही तो चीज होती है, होनी चाहिए ये अंदर एक स्टूडेंट के अंदर। एक पुरुष या दो महिलाएं या चार लड़के या पांच लड़कियां किसी कार्य को उनतालीस दिन में करती हैं। ठीक है भाई, ठीक है। मिलकर कितने दिन में करेंगे? तो मैं टोटल वर्क मान लेता हूं। मिलकर की बात कर रहे हो तो आप एफिशिएंसी मान लो बीस, तो एम डब्ल्यू बी जी बीस मानोगे तो एफिशिएंसी बीस, दस, पाँच और चार, ये इनका एक्चुअल रेशो आ गया।
तो बोला गया है क्या कि एक पुरुष एक महिला एक ल, एक लड़का एक लड़की मिलकर उसी काम को कितने दिन में करेंगे। रुको, तो एक पुरुष यानी कि एक बीस एफिशिएंसी है और उनतालीस दिन में कर रहा है, तो सब मिलकर कितने दिन में करेंगे? उनतालीस इंटू दिन, बीस दिन में करेंगे। क्वेश्चन बढ़िया है, मतलब टफ नहीं आते हैं पेपर में, आप भी जान रहे हो कि यार एक घंटे में सब करवा रहा है वो पेपर से, पेपर में आपको मतलब सब कुछ एक घंटे में करवा रहा है, तो इतना टफ नहीं देता है आप जो सोच रहे हो। आपको खामोखा बेवकूफ बनाया जाता है जिससे आपको डराया जा सके, क्योंकि डर ही सबसे बड़ी दवा होती है। डर होगा तभी बच्चा पैसा खर्च करेगा, डर नहीं होगा तो बच्चा बच्चा पैसा खर्च करेगा ही नहीं ना। जो काम आप पैसे देकर ये पढ़े होंगे जिसने, उनमें भी ये क्वेश्चन नहीं किए होंगे, केवल बड़े बड़े क्वेश्चन किए होंगे जिससे कि आपको ये केवल डर लगे। डर ही सबसे बड़ी चीज है। जिस दिन वो निकल जाएगा पढ़ पढ़ के और आपको ये कॉन्फिडेंस आ जाएगा कि यार एग्जाम रिलेवेंट पढ़ने से ही सिलेक्शन होता है, तब आप यहां पर रहोगे। जैसे कि कई सारे बच्चे हैं कि यार एग्जाम रिलेवेंट पढ़ो और सिलेक्शन लो, सिंपल गणित है। टॉपर भी यही करता है, टॉपर डरता नहीं है। अगला प्रश्न आपके सामने ये रहा, आराम से करिए। 122 आ गया भाई, बहुत बढ़िया यार, बहुत अच्छा किया है। देखो पता है यही चीज है, देखो 20 आदमी है या फिर 24 महिलाएं हैं या फिर 40 लड़के हैं, या आ रहा है ना बीच में तो इक्वल आया। प्रतिदिन 8 घंटे में 12 दिन में समाप्त कर देते हैं। ठीक है भाई, ये अच्छी बात है, बुरी बात नहीं है ये। और क्या, अगर आप एफिशिएंसी निकालना चाहते हो तो 120 मान लो, और क्या, तो ये हो गया 6, ये हो गया 5 और ये हो गया 3, 120 ले लिया ना। तो आप टोटल वर्क निकालना चाहते हो तो कैसे निकालोगे, जैसे 6 एफिशिएंसी हो गई, 20 पुरुष हो गए और 8 घंटे काम कर, 8 घंटे काम करते हैं, 12 दिन में करते हैं कोई काम, ये टोटल वर्क हो गया। अब बोला गया कि कितने व्यक्ति, 6 महिलाएं और 2 लड़के एक साथ कार्य, एक साथ कार्य करें कि 4 गुने कार्य को 4 गुना कार्य बनाना है और 5 घंटे करना है, 12 दिन में समाप्त करना है। एफिशिएंसी एफिशिएंसी क्या होगी, या ऐसा कर लो बराबर ले लो इनको, है ना। चार चार गुना कार्य हो गया, पांच घंटे बारह दिन। एफिशिएंसी क्या है कि कितने आ, कितने व्यक्ति, यानी कि छह इंटू एक्स प्लस छह महिलाएं, छह पंजे तीस, दो लड़के दो तिया छह, छह महिलाएं यानी कि छह पंजे तीस, दो लड़के यानी कि दो तिया छह, बारह से बारह खत्म, पांच से खत्म चार बार, और छह एक्स प्लस छत्तीस, तो छह खत्म, छह खत्म छह बार, तो एक्स प्लस छह बराबर आठ चौके बत्तीस चौके एक सौ अट्ठाईस, एक्स बराबर एक सौ बाईस। मजा आ गया क्या? प्लीज बताएं, हर क्वेश्चन बना पा रहे हो ना? बहुत अच्छे यार, बहुत बढ़िया। लाइक शेयर भी करते रहा करो यार, है ना। देखो आप लोगों के लिए मेहनत चल रही है, प्रॉपर चल रही है। अगला प्रश्न ये रहा, ठेकेदार वाला क्वेश्चन है, इसका आंसर क्या निकाला आपने? अच्छा कोई रह गया क्या कोई क्वेश्चन? शिट, ये रह गया। बीस आंसर आ रहा है भाई लो स्टूडेंट्स का। एक ठेकेदार अस्सी दिनों में एक काम को पूरा करने का फैसला लेता है और शुरुआत में साठ पुरुषों को साठ पुरुषों को और बीस दिनों के बाद अतिरिक्त बीस पुरुषों को नियुक्त करता है। काम को समय के अनुसार पूरा किया। यदि उसने अतिरिक्त पुरुषों को नियोजित नहीं किया होता तो कार्य पूरा करने के लिए कितने अतिरिक्त दिनों की आवश्यकता होती? क्वेश्चन बड़ा ही गजब है, बहुत गजब है। एक ठेकेदार अस्सी दिनों में एक काम पूरा करने का फैसला लिया और शुरुआत में साठ पुरुषों को काम पर रखा। आप मुझे एक चीज बताओ, अस्सी दिनों में कार्य करना है और साठ पुरुष रखे हैं तो उसके हिसाब से तो काम अड़तालीस सौ होगा, क्योंकि उसने ये सोच रखा था। अब बोला गया सर बीस दिनों के बाद बीस पुरुषों को नियुक्त किया गया, तो क्या मैं कह सकता हूं कि अस्सी साठ पुरुषों ने बीस दिन तक तो काम किया होगा, उसके बाद बीस लोग और आ गए, यानी कि अब अस्सी हो गए। हाँ अस्सी हो गए। अब काम कितना बच रहा है? अड़तालीस सौ अस्सी डी बराबर छह दूनी बारह सौ चले गए तो छत्तीस सौ।
आठ चौके बत्तीस, आठ पंजे चालीस, पैंतालीस दिन। तो कुल मिलाकर कितने दिन लग गए? बीस और पैंतालीस, ये लग गए सर पैंसठ दिन। हाँ, अगर ये नियोजित नहीं करता तो, नियोजित नहीं करता तो अस्सी दिन लगते, और क्या। तो कितने दिन बचा लिए? अच्छा, नियोजित नहीं करता तब, नियोजित नहीं करता तब तो नियोजित नहीं करता तो साठ ही लोग रह रहे होते, बारह सौ, अब साठ ही हो रहे होते, तो डी बराबर छत्तीस सौ बटे साठ, साठ दिन। तो इससे तो कोई लेना देना ही नहीं है इसका मतलब। नियोजित नहीं करता तो साठ दिन लगते, तो अतिरिक्त दिनों की आवश्यकता होती, तो साठ और बीस अस्सी, हाँ, और यहाँ आ रहा है कितना, पैंतालीस। दोबारा सोचिए आप, गड़बड़ हो रही है, मजा नहीं आ रहा। निकटतम पूर्णांक में और पूछ रहा है यार ये तो राउंड ऑफ। भाई देखो अस्सी दिनों में कार्य करने का फैसला लेता है। शुरुआत में क्या होता है, साठ पुरुष ऐसे ऐसे काम कर लेते हैं जो पूछो ही मत आप। अच्छा, अस्सी दिनों में कार्य करने का फैसला लेता है ना, साठ पुरुष ने बीस दिनों तक तो काम किया ही किया। हाँ, ये तो बीस दिन है ना, एक मिस्टेक हो जाती है इनमें, है ना, दिन और उनमें कंफ्यूज हो जाते हैं। साठ लोग हैं, बीस दिन है, अभी बीस लोग और आ गए, यानी कि अस्सी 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 लोग हो गए। अब साठ की जगह अस्सी लोग हो गए, ये अस्सी लोग हो गए। अब अभी दिन कितने बाकी हैं, साठ दिन और बाकी हैं। अच्छा, टोटल वर्क ये होगा तो नहीं, टोटल वर्क मतलब इस हिसाब से आप कैलकुलेट कर सकते हैं, अड़तालीस सौ और बारह सौ छः हजार हो गया। अब ये छः हजार काम है, आपसे बोला जा रहा है कि छः हजार काम अगर साठ लोग ही कर रहे होते तो कितने दिन में होता, सौ दिन में, मतलब एक्स्ट्रा बुलाए नहीं। तो अभी कितने दिन पहले हो गया एक्स्ट्रा बुलाने से, क्योंकि बीस दिन में हो गया, मतलब अस्सी दिन में हो गया ना अब, तो आंसर आएगा बीस दिन पहले हो गया। ये है टाइप।
समझ में आ गया? या जिसको नहीं आया कोई टेंशन मत लो। हाँ भाई, अगर लोग नहीं, बीस लोग नहीं आते तो साठ ही लोग रहते, छह हजार जो काम है वो सौ दिन में होता, लेकिन है तो अस्सी दिन में ही करना था ना, तो वो बीस दिन पहले हो जाता। अगर अतिरिक्त लोग नहीं आते तो बीस दिन ज्यादा लगते, बात बराबर है। अलग करते हैं, अगला करते हैं। सर इतना टॉप क्वेश्चन पूछेगा पेपर में, ये टफ कहाँ है भाई, तीन लाइन में क्वेश्चन हो रहा है। हाँ इतना तो पूछेगा भाई, इतना तो पूछ सकता है वो, टफ नहीं है, टफ तो नहीं है, लॉजिकल है, थोड़ा लगाना पड़ेगा लॉजिक। अब ये भी देखो अच्छा क्वेश्चन है, ये भी चुटकियों में कर सकते हो, किया भी है देखो, अब अश, अश्वनीश ने किया है, कुशल का आंसर भी आ गया और प्रियंका का भी आंसर आ चुका है, रत्नाकर का भी आ चुका है। ये बच्चे करके आए हैं भाई होमवर्क, बड़ा बढ़िया काम है। देखो ये करके आते हो तो प्रैक्टिस भी होती है, कॉन्फिडेंस भी बढ़ता है। एक किले में साढ़े आठ सौ ग्राम प्रति व्यक्ति प्रतिदिन की दर से तैंतीस सौ सैनिकों के लिए बत्तीस दिन की खाद्य सामग्री है। तो बस लिखो ना, तैंतीस सौ सैनिक, आठ सौ पचास ग्राम हर सैनिक खाता है, बत्तीस दिन तक खा सकता है। अभी बोला गया है सात दिन के बाद कुछ सैनिक और आ जाने से, तो मैं ये कह सकता हूं सात दिन का खाना खा चुका है, अब पच्चीस दिन के खाने पर काम चलेगा। यही लॉजिक है जिसमें एक स्टेप मैंने बचा लिया। ये पच्चीस कैसे किया कि बत्तीस दिन का खाना था, सात दिन तक खाना खाया जा चुका है, अब बाद में बात कर रहे हैं ना, तो बात की बात करते हैं पच्चीस दिन के लिए। तो सैनिक आ जाने से तैतीस सौ में से और सैनिक आ गए, अब हर कोई सैनिक आठ सौ पच्चीस ग्राम प्रतिदिन सत्रह दिन में समाप्त हो जाएगा। अब ये कहानी है, कितने सैनिक आए देख लो, और तो क्या है। सत्रह से काट दिया मैंने कितनी बार, पचास बार, ग्यारह से काटा तीन सौ बार, ग्यारह सात सतहत्तर, ग्यारह पंजे पचपन, पच्चीस तिया पिचहत्तर, तो ये हो गया पांच हजार, तो एक्स बराबर आ गया सत्रह सौ। कैसा लगा? तो ये सारे आने लायक प्रश्न करवा रहे हैं हम। अच्छा लग रहा है बताओ यार, क्या वाकई में सब कुछ रिवीजन हो रहा है प्रॉपर तरीके से, बताइए। क्योंकि जो एक्सपेक्टेशंस लेकर मैं उतरता हूं क्वेश्चन कराने, वो एक्सपेक्टेशंस आप ही लोग बता सकते हैं सर पूरी हो रही है नहीं हो रही है, कोई और नहीं बताएगा, क्योंकि आप ही दर्शक हैं और दर्शक ही जज करते हैं। अगला करिए, चलिए, ये और भी अच्छा क्वेश्चन है, इसको जिसने किया होगा दो सौ बावन, यार बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा कर रहे हो, मतलब किया है आपने काम। तो पुरुषों के एक समूह में छह दिनों में एक काम करने का फैसला ले लिया, लेकिन हर दिन अठारह व्यक्ति काम छोड़ते गए। यदि काम आठ दिनों में पूरा किया जाता तो प्रारंभ में कितने पुरुषों ने काम करने का निर्णय लिया था? मैं कहता हूं भाई छह दिनों में काम करना है, मान लो एक्स एक्स पुरुष हैं तो टोटल वर्क हो गया छह एक्स, एक्स पुरुष हैं, पुरुषों के एक समूह है जिसमें हमने बोल दिया कि एक्स लोग हैं, तो टोटल वर्क आपका कितना हो जाएगा, छह एक्स हो गया। अब क्या बोला जा रहा है देखिए, अब अठारह मैन हर दिन चले जाते हैं बचाओ, यानी कि अगर मान लीजिए एक्स लोग काम कर रहे हैं फिर तो अगले दिन अठारह लोग चले जाएंगे, फिर अगले दिन अठारह लोग चले जाएंगे, तो उस एक्स में से तो छत्तीस ही हो गया। और आठ दिनों में ऐसे ऐसे पूरा हुआ काम, बड़ी मुश्किल से काम पूरा हुआ भाई, सही है, बोल दो, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, बस आठ दिन में काम होगा भाई। हर दिन इतने लोग काम कर रहे हैं तो अपने आप आठ दिन हो गया, इसमें कुछ और गुना नहीं होगा, आप ये सोच रहे हो बस हो गया काम, चिल मारी अब आप। तो मैं ये कह सकता हूँ ये काम किसके बराबर है, छह एक्स के बराबर। तो ये हो गया सर आठ एक्स माइनस कॉमन ले लो, अठारह भी कॉमन ले लो, अंदर क्या हो जाएगा एक प्लस का दो प्लस का तीन प्लस का चार प्लस का पाँच प्लस का छः और प्लस का सात। दो एक्स बराबर अठारह इंटू तीन और तीन छः, चार दस और पाँच पंद्रह और छः इक्कीस और सात अट्ठाईस, एक्स बराबर अट्ठाईस इंटू नौ दो सौ बावन। एक्स मतलब प्रारंभ में कितने पुरुष थे, एक्स थे।
मजा आ गया क्या? मजा आ रहा है? अच्छा लग रहा है? बहुत बढ़िया। क्वेश्चन कैसा लगा डियर बताएं। अगला करिए। चालीस आदमी किसी कार्य को चालीस दिन में पूरा कर सकते हैं। उन्होंने एक साथ मिलकर कार्य आरंभ किया और किंतु प्रत्येक दसवें दिन के अंत में पांच आदमी काम छोड़कर छोड़ते रहे। ऐसा होता रहा है कि हर दसवें दिन में आदमी काम छोड़ता रहा है। तो बताओ भाई, चालीस आदमी चालीस दिन में करते हैं, यही टोटल वर्क हो गया। अब टोटल वर्क के आगे क्या है, उन्होंने एक साथ काम शुरू किया और हर दसवें दिन, तो क्या मैं कह सकता हूं चालीस लोगों ने दस दिन तक काम किया होगा, फिर दसवें दिन के बाद क्या हुआ होगा, पांच आदमी छोड़कर चले गए, फिर दस दिन तक काम हुआ है, फिर पांच आदमी छोड़कर चले गए, फिर दस दिन तक काम हुआ है, फिर पांच आदमी छोड़कर चले गए। और थोड़ा अभी सब्र कर सकते हो तो कर लो, क्योंकि आपको पता है कि भैया ये सोलह सौ काम है, सोलह सौ काम है। अब कैसे हो रहा है एक बार चेक कर लो। जैसे कि चार सौ आया, ये तीन सौ पचास आया, ये तीन सौ आया, ये ढाई सौ आया। अभी तक कितना काम हो चुका है जिससे कि आप अंदाज ले पाओ कि कहां तक आपको रुकना है। तो जीरो, पांच और पांच दस, पांच और तीन आठ और तीन ग्यारह और दो तेरह सौ हुआ है। अभी तीन सौ और करवाना है, अभी बीस लोग रह गए, अभी दो सौ काम हो गया। अब मुझे पता है कि काम हो जाएगा, पंद्रह सौ काम हो चुका है। अब जो आएंगे ना पंद्रह लोग, वो कितने दिन में करेंगे ये देख लो। तो सोलह सौ पंद्रह सौ काम बच रहा है, सौ बटे पंद्रह, तो ये हो गया सर छह सही दो बटे तीन दिन में। तो टोटल टाइम कितना लग गया, दस दिन, बीस दिन, तीस दिन, चालीस दिन, पचास दिन और छह सही दो बटे तीन दिन। क्योंकि पंद्रह लोग ही कितने दिन में करेंगे, क्योंकि सौ काम ही तो बच रहा है बस अब, क्योंकि तेरह सौ ये हो गया था पहले ही, दो सौ काम और हो गया, पंद्रह सौ हो गया, तो सोलह सौ काम से पंद्रह सौ हो गया, तो सौ बच रहा है। पंद्रह की एफिशिएंसी से इतने दिन में हो जाएगा, तो टोटल आ रहा है छप्पन सही दो बटे तीन दिन।
मजा आ गया क्या? अरे बताइए भाई साहब, महाराज जी बताइए सब लोग कि अच्छा लगा नहीं लगा। अगला कर दें, अंतिम प्रश्न है, फिर आगे pipe and cistern के क्वेश्चन शुरू करेंगे, ये भी अच्छा है, करो। पांच बच्चे किसी कार्य को पूरा करने में जो समय लेते हैं उससे दुगना समय उसी कार्य को पूरा करने में चार पुरुष को लगता है। प्रत्येक पुरुष महिलाओं की तुलना में दुगनी गति से कार्य करता है। इस कार्य को पूरा करने के लिए बारह पुरुष, दस बच्चों और आठ महिलाओं को कितना समय लगेगा यदि मान लीजिए लिया जाए कि एक बच्चा यह कार्य बीस दिनों में पूरा करेगा। हाँ भाई, ऑफलाइन मिल जाएगी, ऑफलाइन नहीं मिलेगी, ऑनलाइन मिलेगी, ऑनलाइन अवेलेबल करा दी गई है, फ्लिपकार्ट पे देख लेना। चलिए आंसर आ रहे हैं, कभी कोई एक दे रहा है, कभी चार दे रहा है, कभी तीन दे रहा है। क्वेश्चन अच्छा है, थोड़ा दिमाग लगवाता हूं आप लोगों से, तभी चल पाएगा दिमाग, वरना नहीं चल पाएगा। पांच बच्चे किसी कार्य को, पांच बच्चों को, पांच बच्चों को किसी कार्य को करने में जो समय लगता है उससे दुगना समय उसी कार्य को पूरा करने में चार पुरुषों को लगता है। मान लो इसको टी टाइम लग रहा है, चार पुरुषों को उसी कार्य को करने में दुगना समय लगता है टू टी। तो यहां से पांच बच्चों बराबर आठ आदमी आ गया, बच्चों और आदमी की एफिशिएंसी आठ बटे पाँच हो गई। किसी को कोई समस्या है क्या? किसी भी सज्जन व्यक्ति को कोई समस्या है?
चलिए अब बोला क्या जा रहा है, आगे चलते हैं। प्रत्येक पुरुष महिला की तुलना में दुगनी गति से कार्य करती है। पुरुष महिला की तुलना में दुगनी गति से कार्य करता है। किसी को कोई आपत्ति है? बराबर कर दूं, पांच से गुणा दो से गुणा, तो यहां से बात आ गई पुरुष दस, महिला पांच, बच्चा सोलह। इस कार्य को पूरा करने के लिए बारह पुरुष, दस बच्चे और आठ महिलाओं को कितना समय लगेगा यदि यह मान लिया जाए कि एक बच्चा यह कार्य बीस दिनों में पूरा करेगा। एक बच्चा यह कार्य बीस दिनों में पूरा करेगा तो टोटल वर्क हो गया तीन सौ बीस। तो कितना टाइम लगेगा किनको? बारह पुरुष एक सौ बीस, दस बच्चे एक सौ साठ यानी कि दो सौ अस्सी और आठ महिलाएं चालीस, तीन सौ बीस। तो आंसर कितना आ गया एक दिन में। पूरा का पूरा टाइम एंड वर्क रिवीजन हो चुका है आपका। हाँ चलिए क्लियर है। चलिए मजा आ गया भाई। देखो क्या होता है आजकल कुछ क्लास में, ये चीज बता दूं मैं, वो क्या कहते हैं अपना चतुर रामंगल लिंगम लोग बैठे रहते हैं। वो क्या करते हैं, खुद को तो आता है सब कुछ, लेकिन भोले वाले लड़कों को बेवकूफ बनाते हैं फेक आईडी बनाकर। जैसे कि एक कृति है ये, है ना, ये लड़की मतलब है नहीं, ऑब्वियस सी बात है, ठीक है। तो ये मतलब आपस में एंगेजमेंट बनाते रहते हैं। इससे क्या होता है, ये क्या नाम है, उत्पल, निमित साहू, काशी जैसा लोग ये फंस जाते हैं। रियल बात है, फंस जाते हैं। वो सोचते हैं यार इंस्टा आईडी आ रही, इंस्टा आईडी आ रही है, मैं भी बात करूंगा, मैं मैं मतलब मेरी भी ज़िंदगी सफल हो जाएगी और मतलब मैं मज़ा आ जाएगा बहुत। ये अपनी ज़िंदगी ख़राब कर लेते हैं बच्चे ऐसे, और उससे कंपटीशन कम कर लेता है बच्चा, और क्या है। चलिए आजकल दूर रहिए, सही रहिए। पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर pipe and cistern का, लाइक शेयर दबाकर करिए और पहला प्रश्न फोड़िए, करिए।
काशी कह रहा है सर मैं तो कुछ बोला ही नहीं। अरे तुम बोले नहीं, तुम सोच तो इतनी देर से यही रहे हो कि यार इसको क्यों दे रही है इंस्टा आईडी, इसको क्यों दे रही है इंस्टा आईडी। बोलने से नहीं, बोल नहीं रहा, यही तो टेंशन थी। बोलता है तो तू कुछ कर, कुछ ना कुछ करता रहता है, लिखता रहता है, अपनी मर्जी मस्त रहता है। जिस दिन तू मस्ती में मस्त नहीं रहेगा उस टाइम लग रहा है कि भाई काशी निकल लिया। काशी में आइए, एक पानी का नल किसी टब को पी घंटे में भरता है सर, तो पानी का नल है पी घंटे में भरता है और नीचे लगा सिंक क्यू घंटे में खाली कर देता है। अच्छा ये सिंक है क्यू घंटे में खाली कर देता है, तो पी क्यू आपका टोटल वर्क आ गया, और ये पी है और ये माइनस का क्यू है, सॉरी ये क्यू है और ये माइनस का पी है, ये एफिशिएंसी हो गई ना, पाइप है ये तो, हाँ, और ये उस दर से भर रहे हैं, ये खाली कर रहा है। तो बोला जा रहा है सर नल व सिंक दोनों खुले हो तो आठ घंटे लगते हैं, तो पी क्यू बटे भर रहा है घर, हाँ भरेगा, अभी भरेगा तो आपका क्यू बढ़ा है पी से, आठ घंटे लगते हैं। तो बस अब उल्टा कर दो, तो वन अपॉन आर बराबर तो Q minus Q upon P Q minus P upon P Q, तो वन अपॉन आर बराबर one upon P minus one upon Q. Note करो, ये आंसर आएगा। आइए, मजा आ रहा है, कर पा रहे हो? हाँ क्वेश्चन बड़ा दमदार है ये। अगला बनाइए। ए और बी एक टंकी को 12 मिनट और 24 मिनट में भर सकते हैं। पाइप सी भरी हुई टंकी को 32 मिनट में खाली कर सकता है।
तो टोटल हो गया छियानवे, बारह अट्ठे छियानवे, चौबीस चौके छियानवे और बत्तीस तिया छियानवे, लेकिन माइनस में, क्योंकि खाली कर रहा है। देखो देखो ना, सी खाली कर देता है तो खाली वाला है पाइप। तीनों पाइपों को एक साथ खोल दिया गया, हालांकि पाइप सी को टंकी भरने के दो मिनट पहले बंद कर दिया गया। ये बात बहुत अच्छी बात कही है इन्होंने कि सी को टंकी भरने के दो मिनट पहले बंद कर दिया गया। अगर आप इसको दो मिनट पहले नहीं बंद करते हो, आप दो मिनट और खुला रखते हो, तो क्या मैं कह सकता हूं छह यूनिट पानी और निकल जाएगा? हाँ यार, अभी सारे लोग खुले हुए हैं, बारह में से तीन गया तो नौ, तो दस मिनट में टंकी भर जाएगी। कंसेप्ट वही है, बस खेल खिलाड़ियों का है। आप समझ रहे हो ना? माइनस छह क्यों हुआ वहां? क्योंकि सी जो था ना, सी खाली करने वाला है, तो आप तो कह रहे सब प्लस होता है, हाँ प्लस ही होता है, लेकिन प्लस तब होता है जब भरने वाला होता, लेकिन ये तो खाली करने वाला है ना, तो इसको चालू रखो आप। तो चालू रखने में माइनस तीन माइनस तीन लास्ट के दो मिनट में और खाली कर देगी माइनस का छह, तो नब्बे मिनट का मतलब सारे के सारे आपके खुले हैं। हाँ सारे के सारे। अगला करो, ए और बी किसी टंकी को बारह मिनट पंद्रह मिनट में भर सकते हैं। टंकी के भरे होने पर इसे सी द्वारा एक्स मिनट में खाली किया जा सकता है। जब तीनों पाइप एक साथ खोले जाते हैं तो टंकी दस मिनट में भर जाती है। साठ एक्स मान लिया, बारह पंजे साठ, पंद्रह चौके साठ और माइनस का साठ, और तीनों खुले होने पर साठ एक्स बराबर नाइन एक्स माइनस का साठ, टंकी कितनी देर में? दस मिनट में भर जाती है। तो दस छः बार छः एक्स बराबर नाइन एक्स माइनस का साठ, थ्री एक्स बराबर साठ, एक्स बराबर आ गया बीस। ये हुई ना बात।
करने वाले के लिए सब। और जो बच्चा कर रहा है ना उसको आउटपुट भी मिल रहा है, रिजल्ट भी लेकर आएगा वो। भाई अच्छा लगे लाइक वाइक करते रहा करो यार, तुम वही नहीं करते हो यार, है गजब बात है। अगला करो, बढ़िया क्वेश्चन है, इसी तरह का डेटा देखने को मिलता है पेपर में। एक नल एक टंकी को इतने घंटे में भर सकता है, ग्यारह बटे दो। रिसाव के कारण टंकी को भरने में आठ इतने लग जाते हैं, यानी कि एक होल भी है इसमें, है ना, उस होल की वजह से आठ चौके बत्तीस और एक तैंतीस बटे चार, टोटल वर्क हो गया थर्टी थ्री, तो छः और ये चार, तो होल क्या कर रहा है माइनस दो से खाली कर रहा है, तो अकेला रिसाव वो तो तीस परसेंट हिस्सा, तो तैंतीस या निन्यानवे, यानी कि नाइन्टी नाइन, थर्टी थ्री का thirty percent, three upon ten, two की एफिशिएंसी है, तो नाइन्टी नाइन अपॉन ट्वेंटी खाली हो जाएगा, नाइन्टी नाइन अपॉन ट्वेंटी। मजे आ रहे हैं नहीं आ रहे यार? ओ माय गॉड, ये बड़ा क्वेश्चन, बट करने वाले करेंगे, सब सबसे किया जा सकता है, ये सब कर सकते हैं, बट करने वाले करेंगे और डरने वाले डरेंगे।
आया क्या आंसर? आया। एक टैंक में पानी के दो नल हैं जो खाली कर, खाली टैंक को बारह और अठारह घंटे में भर सकते हैं। एक रिसाव बिंदु छत्तीस घंटे में टैंक को खाली कर देता है। यदि खाली टैंक को भरने के लिए सभी नलों को एक ही समय पर खोला जाता है और रिसाव बिंदु को एक घंटे बाद बंद कर दिया जाता है तो खाली टंकी को कितने समय में पूरी तरह से भर जाएगी? बढ़िया भाई। टोटल वर्क मान लो आप छत्तीस, बारह तिया छत्तीस, अठारह दूनी छत्तीस और माइनस का एक, ये होल है होल। अब बोला जा रहा है कि तीनों को खोल दिया जा रहा है, तो तीनों को खोल दिया जाएगा तो चार यूनिट टंकी भरेगी केवल, हम्म, और चार यूनिट एक घंटे में। अब बची कितनी? बत्तीस, तो चार भर गई, तीनों को खोल दिया मैंने। एफिशिएंसी तो एक घंटे की होती है ना भाई। हाँ, अब बोला गया सर ए और बी पाँच की एफिशिएंसी है, बत्तीस बटे पाँच, उसको बंद कर दिया ना, ठीक कर दिया जाता है ना रिसाव को। पाँच घंटे तक चालू रहा, सॉरी एक घंटे तक चालू रहा, फिर रिसाव को ठीक कर दिया, तो अब ये हो गया सर छः घंटे और चालीस मिनट, चौबीस मिनट सॉरी, तो सा, सात घंटे चौबीस मिनट आंसर आ जाएगा total time, D option, seven hour twenty four minutes. कैसा लगा सेशन? अब बाकी क्वेश्चन होमवर्क हैं, कल करेंगे डिस्कस, बहुत सारा है। तो I hope, मतलब I think so कि कल मुझे pipe and cistern ही बनवाना चाहिए सेशन, तो कल pipe and cistern का पार्ट टू ही जाएगा, ठीक है। तो छः सात आठ ये सारे क्वेश्चन कल होंगे, कल pipe and cistern का पार्ट टू होगा।
है ना, बाईस तक, ठीक है, करके लाना। सिलेक्शन की दहाड़ डेली रात को नौ बजे चलती है। फिर pipe and cistern जब कल हो जाएगा, कल एक और सेशन ऐड कर दे रहे हैं इसमें, और फिर टाइम स्पीड डिस्टेंस दो दिन में खत्म करेंगे, ट्रेन बोट एंड स्ट्रीम। कैसा लगा बताओ यार, लाइक शेयर किया करो। जो बच्चा मेरे से अच्छा पढ़ना चाह रहा है, मतलब कंप्लीट डिटेल में पढ़ना चाह रहा है, अच्छे से थ्योरी करना चाह रहा है, मैं तो हमेशा बोलता हूं कि भैया अच्छा पढ़ाने के लिए मैं हूं आपके सामने। आप लोग मेरे साथ कैरियर will ऐप पर जुड़े रेलवे सेक्शन में, मजा आपको सौ प्रतिशत आने वाला है। ये पैनेशिया ऑफ अर्थमेटिक है आपकी, ठीक है, सीईटी पैटर्न पर बेस्ड है, और ये जीके की बुक है, ये math by Sahil sir Telegram channel है, ये आपका quick tricks by Sahil sir ये यूट्यूब चैनल है। सब्सक्राइब क्यों नहीं करते हो मुझे नहीं पता, लाइक क्यों नहीं करते हो मुझे नहीं पता है, मुझे सच में नहीं पता है, शेयर क्यों नहीं करते हो मुझे नहीं पता है, लेकिन बस मुझे इतना पता है कि मैं काम अच्छा कर रहा हूँ, सभी के लिए कर रहा हूँ, है ना, और अच्छी मेहनत करके कंटेंट ला रहा हूँ। ग्यारह बजे सीटीएम चलता है, ये रेलवे की बुक आ चुकी है, पैनेशिया लॉन्च होने वाली है, इस अगले वीक हो जाएगी, ठीक है। तो बस लाइक सब्सक्राइब और सपोर्ट करो यार, जल्दी से वन मिलियन करते हैं, फिर दिल्ली पुलिस का भी अपन स्टार्ट करेंगे। दिल्ली पुलिस भी पिचहत्तर सौ वैकेंसी लेकर आ रहा है, और बढ़िया पढ़ते हैं, बस आनंद उठाओ। तो take care, all the best, love you all, bye bye.